वेल्कम बैक टू माई चैनल हेमा जोशी माई लाइफ व्लॉग्स आई होप आप सब की कोंगे स्वस्कोंगे सुरक्षित होंगे अपने फैमिली के साथ होंगे तो फ्रेंड्स आज मैं फिर से एक वीडियो लेके आई हूँ सुबश भाई के खेतों से और सुबश भाई ने यह वीडियो मुझे सेंड किया है लास्ट वीडियो में आपने देखा था सुबश भाई के खेत और आज जो हम देख रहे हैं वो यह है कि धान की कटाई किस तरीके से होती है तो यहां देखिए यह जो मशीन है इस मशीन से धान की कटाई होती है और सारा कुछ अंदर सेप प्रेट कर दिये जाते हैं ट्रॉली में जो कि आप देख सकते हैं मशीन के त्रू इसे ट्रांसफर किया जा रहा है ट्रॉली में जहां पर एक मैनुवल लेबर है जो जागा भी बना रहे हैं धान के लिए तो इस तरीके से धान की कटाई होती है हर्याना की वीडियो है और सुबाज भाई मुझे सेंट करते रहेंगे और मैं आपको अपने चैनल पर दिखाती रहूंगी आई होप आपको यह प्रॉसस समझ में आ गया होगा और यह देखिए कितने बड़ी-बड़ी मशीन सी उज होती है और क्या बोलो इस जो यह जो धान की कटाई जो हो रही है जिस मशीन से उसकी टैंक की कपैसेटी कम से कम 14 या 15 कोईंटल की होगी तो 14-15 कोईंटल जब धान इकटा हो जाता है वो प्रॉली में ट्रांसफर होता है पीछे आप देख सकते हैं जो बचा हुआ जो भूसा है वो ऐस इसे ही खेत में जला दोते हैं इसको तो यह सुबाज भाई के दोस्त हैं जिनका यह ट्रॉली है और देखिए किस तरीके से धान कलेक्ट हो रहे हैं और यह अभी ट्रॉली में ट्रांसफर हो जाएंगे तो फ्रेंड्स आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो अग और इसके आगे फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में हम कोशिश करेंगे धान से चावल कैसे निकालते हैं उसका वीडियो तो हम कोशिश करेंगे यह वीडियो आप तक पहुचाएं तो आपके महाँ पर भी क्या इस तरीके से खेती होती है आप प्लीज मेंशन कीजे कमेंट take care